दिवाकर जी, जो लोग भी कंपनी के साथ जुड़ते हैं उनमें बेसिकली दो तरह के लोग होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो सिर्फ प्रोडक्ट के लिए जुड़ते हैं। जो लोग सिर्फ प्रोडक्ट के लिए जुड़ते हैं हमें उन, हम उन्हें बोलते हैं यूजर डिस्ट्रीब्यूटर यानी यूडी। और दूसरे वो लोग होते हैं जो कि प्रोडक्ट के साथ बिजनेस भी हमारे साथ करना चाहते हैं। ये दो तरह के लोग हमारे साथ जुड़ते हैं। जिन लोगों को आपने विनर्स में फोटो में देखा था, जो बड़ी-बड़ी गाड़ियां लेकर खड़े थे, ये वो सब लोग थे जिन्होंने गैलवे बिजनेस को अपनाया। अगर मैं बात करूं गैलवे बिजनेस की, तो हमारे यहाँ दस प्रकार की इनकम है। ये इनकम किस तरीके की है मैं आपको बताता हूं। सबसे पहला है हमारे यहाँ पर रिटेल प्रॉफिट, दूसरा परफॉर्मेंस बोनस, तीसरा है सुपर क्लब, चौथा मास्टर बोनस, पांचवा रॉयल मास्टर बोनस, छठा टूर फंड, सातवां है कार फंड, आठवां है हाउस इन्वेस्टमेंट फंड, नाइन्थ है रॉयल्टी और दसवां है डीडीजीडीडी परफॉर्मेंस क्लब। जी दिवाकर जी, काम आपको एक ही करना है मगर इनकम आपको दस तरह की आएगी। अभी मैं आपको सिर्फ दो तरह की इनकम के बारे में बताऊंगा। वो है पहला रिटेल प्रॉफिट और दूसरा परफॉर्मेंस बोनस, क्योंकि ये इनकम पहले दिन से ही शुरू हो जाती है। सबसे पहले मैं आपको रिटेल प्रॉफिट के बारे में बताऊंगा। इसके बारे में मैं पहले ही आपको हालांकि बता चुका हूं। आप कंपनी से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपको वो डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस पर मिलता है, जिसे हम एमआरपी पर बेच, एमआरपी पर खरीदते हैं हम, और इससे 10 से 20 प्रतिशत हमारा इसमें रिटेल मार्जिन होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं रिटेल प्रॉफिट की। इसके बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। आप कंपनी से कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं वह डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस पर मिलता है, जिसे आप एमआरपी पर बेचकर 10 से बीस प्रतिशत तक का रिटेल प्रॉफिट कमा सकते हैं। अब मैं आपको दूसरी इनकम के बारे में बताऊँ जिसका नाम है performance bonus. Performance bonus Diwakar ji, सबसे पहले इस इनकम के बारे में बताऊँ, मैं आपको एक और टर्म के बारे में बताना चाहूँगा और इस टर्म का नाम है इंसेंटिव पॉइंट, यानी शॉर्ट में बोलूं तो आईपी। इंसेंटिव का मतलब होता है कमीशन। दिवाकर जी, जब भी आप बतौर गैलवे डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी से प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपको हर प्रोडक्ट पर कुछ इंसेंटिव पॉइंट मिलते हैं, इन्हें हम आईपी कहते हैं। इस पर एक आईपी की जो कीमत है हमारे यहाँ वो सौ रुपये है। मैं आपको उदाहरण के साथ समझाता हूं। मान लीजिए आपने कंपनी में इस महीने तीन हजार पांच सौ रुपए के प्रोडक्ट खरीदे। इस प्रोडक्ट की खरीद पर कंपनी आपको कुछ इंसेंटिव पॉइंट देगी। मान लेते हैं आपको कुल दस आईपी इंसेंटिव पॉइंट मिले। अब एक आईपी, एक आईपी बराबर सौ रुपये होता है, ठीक है ना। तो दस गुना सौ ये हो गया आपका एक हजार रुपये। रिटेल प्रॉफिट को छोड़कर बाकी सभी तरह की जो नौ इनकम है आपको इस आईपी की टर्नओवर पर मिलेगी। तो क्या आपको इंसेंटिव पॉइंट समझ में आया दिवाकर जी?
जी बिल्कुल।
अब मैं आपको समझाता हूं परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस बोनस क्या होता है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, यह इनकम आपकी बिजनेस की परफॉर्मेंस पर मिलने वाला इंसेंटिव है, ठीक है। परफॉर्मेंस बोनस हमें हमारी कुल आईपी टर्नओवर पर मिलता है और ये पांच प्रतिशत से लेकर तीस प्रतिशत तक मिलता है और ये छह लेवलों में बटा हुआ है, ठीक है जी। मैं आपको एक चार्ट बनाता हूं और एक तरफ से आपके द्वारा किए जाने वाले आईपी टर्नओवर और उसके सामने आपके होने वाले प्रमोशन, जैसे जैसे आप प्रोडक्ट खरीदते हैं हर प्रोडक्ट पर आपको इंसेंटिव पॉइंट मिलते हैं। ये आईपी आपके खाते में आईडी में इकट्ठे होते हैं। अब मैं आपके सामने ना एक परफॉर्मेंस बोनस का एक चार्ट बनाता हूं दिवाकर जी, ठीक है ना। यहां लिखता हूं लेवल, यहां रहेगा एक्यूमुलेशन आईपी और यहां रहेगा प्रतिशत का लेवल, परसेंटेज लेवल, ठीक है ना। जैसे आप यहां पर तीन आईपी का बिजनेस करते हैं, आप हमारे यहाँ पांच प्रतिशत पर पहुंचते हैं। जैसे आप एक्यूमुलेशन पर पचास आईपी करते हैं, आप नौ प्रतिशत पर पहुंचते हैं। जैसे ही आप दो सौ दस आईपी का बिजनेस करते हैं, आप चौदह प्रतिशत पर पहुंचते हैं।
जैसे ही आप 690 आईपी का बिजनेस करते हैं, आप 19% पर पहुंचते हैं। जैसे ही आप 2030 आईपी का बिजनेस करते हैं, आप 24% पर पहुंच रहे हैं और इस लेवल को मास्टर भी कहते हैं। जब आप 2160 आईपी का बिजनेस करते हैं तो आपका प्रतिशत लेवल 30 होता है और इसको रॉयल मास्टर भी कहते हैं। यहां मैंने एक चार्ट बनाया है अभी आपके सामने। इसमें एक तरफ आपके द्वारा किए जाने वाला आईपी टर्नओवर और उसके सामने होने वाले प्रमोशन, जैसे जैसे आप प्रोडक्ट खरीदते रहेंगे हर प्रोडक्ट पर आपको इंसेंटिव पॉइंट मिलते रहेंगे। ये आईपी आपके खाते में और आपकी आईडी पर इकट्ठे होते रहेंगे। जैसे जैसे आईपी का टोटल बढ़ता जाता है वैसे वैसे आपका प्रमोशन लेवल होता जाता है, आपका प्रतिशत लेवल भी बढ़ता है। आप इस चार्ट को देखें, जब आप प्रोडक्ट खरीदते हैं तो आपके एक्युमुलेशन आईपी, एक्युमुलेटेड आईपी तीन हो जाते हैं, तो आप पांच प्रतिशत पर हैं। यहां देखिए, जैसे आपने तीन आईपी का बिजनेस किया है, यहां मान के चलिए आप यहां पांच प्रतिशत पर हैं। यहां पर पांच, जब आपके खाते में जैसे ही पचास आईपी आता है आप नौ प्रतिशत पर हो जाते हैं। जैसे 210 आईपी जुड़ता है आप चौदह प्रतिशत पर आ जाते हैं। जब आपके खाते में 690 आईपी आता है आप उन्नीस प्रतिशत पर आ जाते हैं। जब आपके खाते में 2030 आईपी आता है तब आप चौबीस प्रतिशत पर होते हैं और 2160 आईपी करते ही आपका लेवल 30 हो जाता है।
जी।
ठीक है दिवाकर जी?
बिल्कुल।
अब मैं आपको बताता हूं दिवाकर जी, हमारे प्लान की ना तीन खास बातें हैं। पहला, सबसे पहले ये एक एक्युमुलेशन प्लान है, नंबर वन। दूसरा, इसमें कोई भी डिमोशन नहीं होता है। तीसरा, इसमें कोई समय सीमा नहीं है। मैं एक एक करके आपको समझाता हूं। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं एक्युमुलेशन से मेरा क्या मतलब है। एक्युमुलेशन का मतलब होता है लगातार जुड़ना, लगातार जुड़ना। इसमें मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूं। मान लीजिए आपने इस महीने दिवाकर जी, जो कि जनवरी का महीना है मानिए, आपने अपने घर के लिए कंपनी से डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस पर तीन हजार तीन सौ रुपये का सामान लिया और इस पर आपको दस आईपी का पॉइंट मिले। तो इस महीने कुल आईपी टर्नओवर कितनी हुई दिवाकर जी?
दस आई पे।
अब अगले महीने यानी कि फरवरी में दिवाकर जी आपने फिर तीन हजार तीन सौ रुपये का सामान खरीदा, आपको फिर दस आईपी का इंसेंटिव पॉइंट मिले। अब फरवरी और जनवरी दोनों महीने का कुल कितना इंसेंटिव पॉइंट हो गया? तो दस जमा दस टोटल कितना हो गया?
बीस आईपी।
बीस आईपी। तो ये बेसिकली ये आपका क्यूमुलेटिव टोटल हुआ। इसी तरीके से अगर मार्च महीने में, मार्च में भी आपने तीन हजार तीन सौ का सामान खरीदा तो आपको दस आईपी मिलता है, यानी हमारे पुराने महीने के भी आईपी जुड़ते चले जाएंगे। इस प्रकार से मार्च महीने में टोटल आईपी कितना हो जाएगा?
तीस आईपी।
तीस आईपी हो जाएगा दिवाकर जी। हर महीने की आखिरी तारीख को ये देखा जाता है कि शुरू से लेकर आज तक आपने कुल कितने आईपी का टर्नओवर किया है। वह आपके एक्युमुलेशन आईपी होंगे और इन्हीं एक्युमुलेशन आईपी के आधार पर आपको प्रमोशन मिलेगा। ठीक है दीवार। दूसरी बात, दूसरी खास बात है इस प्लान की कि यहां कोई भी डिमोशन नहीं होता है, आपका लगातार प्रमोशन होता है। जिस लेवल पर अगर आप एक बार पहुंच गए, आप हमेशा उसी लेवल पर बने रहेंगे, आपका कभी डिमोशन नहीं होगा। क्लियर कर पाया मैं आपको?
बिल्कुल।
अब तीसरा पॉइंट था यह है कि तीसरा बात, खास बात यह है हमारे यहां कि इन प्रमोशन को लेने की कोई समय सीमा नहीं है। आप जितनी मर्जी जल्दी या जितनी मर्जी देर से अपने इस लेवल को अचीव कर सकते हैं। क्लियर हो गया आपको?
जी।
अब हम बात करेंगे दिवाकर जी कि हम यह सारे लेवल कैसे जल्दी जल्दी अचीव कर सकते हैं, यानी इन शॉर्ट आपको मैं कहूं तो हमें करना क्या होगा। ठीक है जी, आगे चलूं मैं?
बिल्कुल। बिल्कुल जी।
बिल्कुल ठीक है। उसके अंदर जो फर्स्ट स्टेप है, यानी मैं बोलूं जो हमारा पहला कदम है, वो ये है कि आपको कम से कम सौ लोगों की लिस्ट बनानी है। हम सभी लोग अपने जीवन काल में कम से कम 100 से 150 ऐसे लोगों को जानते हैं दिवाकर जी, जिन्हें हम अपने घर के शादी विवाह के फंक्शन में बुलाते हैं। क्या आप ऐसे 100 लोगों को जानते हैं?
बिल्कुल।
बहुत बढ़िया, जनरली हर कोई जानता है, लेकिन फिर भी कह रहा हूं, अगर कोई नहीं जानते हैं तो आप कुछ मत कीजिए, अपना फेसबुक खोल लीजिए, अपना फोन बुक खोल लीजिए, अपना इंस्टाग्राम खोल लीजिए, अपने घर में कोई प्रोग्राम फंक्शन हुआ होगा, कोई शगन की डायरी होगी, उसे खोल लीजिए। उसमें आपको डेढ़ सौ, एक सौ से क्या आपको पांच सौ तक नाम मिल जाएंगे। पर मैं आपको कह रहा हूं कि सिर्फ सौ लोगों के नामों की लिस्ट बनानी है। ये लिस्ट आप बना लेंगे तो मैं सुधीर आपके पास हम तीनों मिलकर बैठेंगे और इसमें से जो आपके 25 खास दोस्त और रिश्तेदार हैं उसके नाम छाटेंगे। इसके बाद आपको क्या करना होगा वो मैं बताता हूं। क्लियर है जी?
बिल्कुल।
इसके बाद आता है, मान के चलिए स्टेप नंबर टू। मैं आपसे बात कर रहा हूं अब दूसरे स्टेप की। दूसरे स्टेप में आपका पता क्या काम है? आपको बस मिलवाना है। अब इसका क्या मतलब है? आपको कुछ नहीं करना है दिवाकर जी, आपको उन्हें कुछ नहीं समझाना है, आपका काम सिर्फ मिलवाने का है। आप इन 25 लोगों को, जिसको आपने, मैंने, सुधीर जी ने मिलकर छटाई करी थी, एक महीने के अंदर हर रोज शाम को एक एक करके या दो दो करके मुझसे मिलवाना है। मैं आपके गेस्ट को ठीक इसी तरह से पूरा बिजनेस प्लान, जैसे मैं आपके साथ बात कर रहा हूं, ऐसे दिखाऊंगा और समझाऊंगा। जो भी गैलवे शॉप के फायदे हैं, गैलवे शॉप के फायदे हैं, मैं उन्हें समझाऊंगा। वो भी 50% का जो डिस्काउंट वाला पार्ट है उसको समझेंगे। वो भी गैलवे के प्रोडक्ट के डेमो को देखेंगे, जैसा डेमो मैंने आपको दिया। कुछ गैलवे के प्रोडक्ट की क्वालिटी को फील करेंगे और उन्हें भी वैसा ही महसूस होगा जैसा इस समय आप महसूस कर रहे हैं। दिवाकर जी, आपको क्या लगता है, अगर मैं आपके 25 दोस्तों को ठीक ऐसे ही प्लान समझाऊं तो उनमें से कितने लोग होंगे जो अपनी पुरानी दुकान छोड़कर गैलवे शॉप को कम से कम एक बार मौका देने के लिए तैयार हो जाएंगे?
ज़्यादातर हो ही जाएँगे।
ज्यादातर हो जाएंगे जी?
बिल्कुल।
बहुत बढ़िया, आपने कहा ज्यादातर हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक कहा आपने दिवाकर जी। हमारी कंपनी का डाटा भी कुछ ऐसा कहता है। हमने आज तक के अनुभव में देखा है, एक एवरेज के अनुसार अगर हमारे यहाँ 25 लोग 25 लोग प्रेजेंटेशन देखने आते हैं तो उसमें से कम से कम 20 लोग ऐसे होते हैं, पांच लोग तो रहने दीजिए, 20 लोग ऐसे होते हैं जो गैलवे शॉप में अपना इंटरेस्ट दिखाते हैं और उसे एक बार मौका जरूर देना चाहते हैं। अब इन 20 लोगों की अगर मैं बात करूं तो इसमें से लगभग जो 10 लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ प्रोडक्ट लेने में दिलचस्पी दिखाते हैं, यानी वो मेरे सिर्फ प्रोडक्ट यूजर बनते हैं, यानी वो यूजर डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं, यूडी बनते हैं, लगभग 10 लोग। लेकिन 10 लोग ऐसे होते हैं यूजर डिस्ट्रीब्यूटर के साथ वो हमारे बिजनेस के डिस्ट्रीब्यूटर भी बनते हैं। क्लियर कर पा रहा हूं आपको बात में? ये एक औसत है हमारे यहाँ का। अब मैं दिवाकर जी, ये अब मैं आपको, मैंने लोगों का एवरेज बताया, अब मैं आगे चलता हूं।